नमस्कार दोस्तों, आज की वर्तमान समय में जब हम हर साल 7 जून को वर्ल्ड फूट सेफटी डे के रूप में मनाते हैं, ऐसे में हम मेंसे कई लोग ऐसे भी हो सकते हैं, जिने एक्सपारी डेट, बेस्ट बिफोर और यूस बाइड के बीच प्रॉपर डिफरेंस नहीं पता होता, और ऐसे में कई बार हम यूसफूल चीजों को बाहर फैंक देते हैं, और खराब चीजों का कंजम्शन करते रहते हैं, हमें इन तीनों के बीच अंतर पता होना चाहिए, ताकि अगली बार जब आप दुकान पर कोई प्रोड़क्ट खरीदने जाएं, तो आप से कोई गलती ना हो, एक्सपाइरी डेट का मतलब सभी लोगों को पता होता है, इसका अर्थ है कि अगर आपने बजार से कोई प्रोड़क्ट खरीदा है, तो आप उसे कितने समय तक इस्तमाल कर सकते हैं, प्रोड़क्ट को अगर बताई गई तारीक के बाद इस्तमाल किया जाता ह तो इसके साइड इफेक्स हो सकते हैं, एक्सपाइरी डेट जादत तर दवाई, ब्यूटी प्रोड़क्स और कॉस्मेटिक आइटम के पैकेट पर लिखा हुआ होता है, बाजार में दूद, दही, बिस्किट, ब्रेड, चिप्स जैसे कई खाने पीने वाली पैकेज्ड ची इसके बाद उसके रंग, स्वाद, गंध और पोशक तत्वों में अंतर आ सकता है, क्योंकि जैसे जैसे वक्त बीतेगा, प्रोड़क्ट की कॉलिटी खराब होती चली जाएगी, इसके अलावा बहुत से कॉस्मेटिक प्रोड़क्ट ऐसे भी होते हैं, जिसमें बेस्ट बि इसके बाद उतने मंत तक ही वो बेस्ट रिजल्ट देगा, उसके बाद प्रोड़क्ट की कॉलिटी कॉम्प्रमाइज हो सकती है, और उसके साइड इफेक्स भी हो सकते हैं, इसके अलावा दोस्तों, किसी भी प्रोड़क्ट में यूज बाइड या यूज बिफोर लिखने का मकसद सेफटी से जुड़ा इंडिकेटर होता है, ये अकसर ऐसे फूट्स पर लिखा होता है, जो जल्दी खराब हो सकते हैं, जैसे रेडी टू इट फूट्स, सैलेड, दूद, ब्रेड या मीट प्रोड़क्ट, इस डेट के बाद आपको इस प्रोड़क्ट का इस्तमा नहीं करना चाहिए, भले ही उसके गंद और दिखने में कोई अंतर नहीं लग रहा है, लेकिन ये यूज बाइड के बाद खराब ही माना जाता है, फिल्हाल हमारे देश में सिर्फ ब्रेड, दूद और डेडी प्रोड़क्ट पर ही यूज बाइड या यूज बिफोर उमीद करते हैं दोस्तों कि आपको ये वीडियो यूसफुल लगी होगी, अगर आपको भी ऐसा लगता है तो वीडियो को लाइक, शियर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, स्टे हेल्दी विट्रूप पिल्स